हेलो दोस्तों, आप सभी के कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी के बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं झारखंड jssc CGL का साइंस का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर पहला को। तो चलिए हम लोग जल्दी से आज का प्रैक्टिस सेट को शुरुआत करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है वो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। प्रश्न क्या है? अवतल लेंस से हमेशा निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिबिंब बनता है? आपको बताना है अवतल लेंस से हमेशा निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिबिंब बनता है। तो आपको याद रखना है दोस्तों, आभासी और सीधा बनता है। ऑप्शन नंबर जो है इसका सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है, साबुन के बुलबुले पर सफेद प्रकाश डालने से रंग दिखाई देते हैं, इसका कारण है। आपको बताना है साबुन के बुलबुले पर सफेद प्रकाश डालने से रंग दिखाई देते हैं, इसका कारण है। इसका कारण क्या है दोस्तों करना है, इसका जो कारण है वह है व्यक्तिकरण। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के नीचे हम डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक डाल दिए हैं, ठीक है। और दोस्तों इस बार से हम पीडीएफ में क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी ऐड कर दिए हैं ताकि आप लोग को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न क्या है, तीन नंबर देखिए, एक्स किरणें का उपयोग किस लिए किया जा सकता है? आपको बताना है एक्स किरणें का उपयोग किस लिए किया जा सकता है। तो याद रखना दोस्तों, बहुमूल्य पत्थरों और हीरो में खराबी का पता लगाने के लिए। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आभासी बल है? निम्नलिखित में से कौन सा आभासी बल है? तो यहाँ दोस्तों जो अपकेंद्री बल है ये आभासी बल है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों अपकेंद्री बल। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। देखिए अगला है पाँच नंबर प्रश्न। पाँच नंबर प्रश्न है, निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, उनमें से सबसे अधिक संवेग किसका है? बताना है निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, उनमें से सबसे अधिक संवेग किसका है? तो यहाँ दोस्तों उसका सबसे अधिक जो संवेग है वो है अल्फा कण का। ऑप्शन नंबर जो है डी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में डीसी को ब्लैक करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परिपथ एलिमेंट प्रयोग किया जाता है? कौन सा परिपथ एलिमेंट का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ दोस्तों धारिता का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर जो इस क्वेश्चन का देखिए सी वाला राइट आंसर है दोस्तों धारिता, यहाँ पर सी होगा, ठीक है, यहाँ पर बी होगा, ठीक है, धारिता का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है, किसी अर्धचालक को गर्म करने से उसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है? आपको बताना है किसी अर्धचालक को गर्म करने से उसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों घटता है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न। अगला है, लोहे में बहुत शीघ्र जंग कहाँ लगती है? बताएं लोहे में बहुत शीघ्र जंग कहाँ लगती है? तो इसका राइट आंसर तो समुद्र के जल में। ऑप्शन नंबर जो है इस क्वेश्चन का बी वाला राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यहाँ पर सी होगा ना, यहाँ पर बी होगा, ठीक है। सी आंसर हो जाएगा इसका समुद्र के जल में। हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। नौ नंबर प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो दोस्तों जो तांबा है वह मुक्त अवस्था में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। ये, ये वीडियो दोस्तों आप लोग के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और यहाँ पर हम जितने ही प्रश्न आप लोग को दे रहे हैं इस सेट के माध्यम से, सारा प्रश्न आपका प्रीवियस ईयर प्रश्न से ही लिया गया है, ठीक है। और दोस्तों जो भी मॉडल प्रैक्टिस सेट आया हुआ है, सारे प्रैक्टिस सेट से जो हमें इंपॉर्टेंट लगता है सिर्फ वो क्वेश्चंस को हम यहाँ पर आप लोगों को दे रहे हैं, ठीक है। प्रीवियस में जो भी एग्जाम हुआ है, जो क्वेश्चन प्रश्न पूछा गया है, उसी बेसिस पे ये प्रैक्टिस सेट आप लोगों को मिल रहा है। दोस्तों आप लोग जरूर डेली प्रैक्टिस सेट लगाइएगा ताकि आप लोग के एग्जाम में फ़ायदा मिल सके, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न क्या है, रासायनिक दृष्टि से चूने का पानी होता है। रासायनिक दृष्टि से चूने का पानी होता है दोस्तों, तो क्या होता है? तो दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। ऑप्शन नंबर जो है इसका पहला वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, अगला है परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर काम करता है? परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो दोस्तों विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर जो है पहला वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है, कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल कैंसर से ग्रस्त है। मार्बल कैंसर से ग्रस्त है। यह मार्बल कैंसर क्या है? बताना ये मार्बल कैंसर क्या है? तो दोस्तों अमूल्य वर्षा जो मार्बल का क्षरण करती है। ऑप्शन नंबर जो है पहला वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी भी पाचक एंजाइम का स्रावण नहीं करता? बताना आपको निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी भी पाचन एंजाइम का स्रावण नहीं करता? तो इसका राइट आंसर तो यकृत। ऑप्शन नंबर जो है ये वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट अगला प्रश्न, अगला है चौदह नंबर प्रश्न। चौदह नंबर प्रश्न है दोस्तों, रक्त के ए बी वर्ग वाला व्यक्ति ऐसे व्यक्ति को रक्तदान कर सकता है जिसके रक्त का वर्ग हो, जिसके रक्त का वर्ग क्या होना चाहिए? तो या दोस्तों उसका भी वर्ग जो है रक्त वर्ग ए बी ही होना चाहिए। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, अगला है निम्नलिखित में से वो ग्रंथि कौन सी है जो शरीर का ताप अस्थायी रखती है? मतलब आपको निम्नलिखित में से वो ग्रंथि कौन सी है जो शरीर का ताप अस्थायी रखता है? तो इसका राइट आंसर तो हाइपोथैलेमस, ऑप्शन नंबर जो है डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सोलह नंबर प्रश्न देखिए। सोलह नंबर प्रश्न है प्रोजेक्ट टाइगर को किस वर्ष में आरंभ किया गया था? प्रोजेक्ट टाइगर को किस वर्ष में आरंभ किया गया था? दोस्तों उन्नीस सौ तिहत्तर में आरंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? ठीक है, तो इस प्रश्न हम लोग एक एक करके देखना पड़ेगा सारा ऑप्शन को। पहला ऑप्शन है एड्स एक रिट्रो रिट्रोवायरल रोग है, तो बिल्कुल सही है। एड्स समलिंगी और स्त्रीलिंगी यौन संपर्क से फैलता है, ये भी सही है। एड्स की पहचान सबसे पहले वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में अमेरिका में की गई थी, ये भी सही है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में की गई थी, ये भी सही है। एड्स से दोनों जेनेटिक मस्से वार्ट पैदा होते हैं, नहीं ये गलत है, ये नहीं होता है, मस्से पैदा नहीं होता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है डी वाला ही गलत है। ठीक है, नेक्स्ट अगला प्रश्न अठारह नंबर प्रश्न क्या है, निम्न में से कौन सी एक संगटापन जाति है? तो वो संगटापन जाति है, तो इसका जो राइट आंसर तो वो होगा गंगा डॉल्फिन। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दोस्तों, रेशम के कीट सामान्यतः किस पेड़ पर पाए जाते हैं? रेशम के कीट सामान्यतः किस पेड़ पर पाए जाते हैं? दोस्तों सहतूत का पेड़ पर पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों इस सेट का आखिरी प्रश्न है, नारियल का कौन सा भाग खाने योग्य होता है? नारियल का कौन सा भाग जो है दोस्तों खाने योग्य होता है? तो दोस्तों मध्य फल भित्ति होता है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग को भ्रूणपोष भी दिखाएगा, लेकिन जो भू-, जो भ्रूणपोष होता है ये भी तो मध्य मल फल भित्ति के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, इसलिए इसका right answer option number B वाला हो जाएगा। ठीक है।
तो दोस्तों आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। और दोस्तों ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और दोस्तों हम जो भी वीडियो देते हैं आप लोग को, आप लोग से हम बहुत ही कम समय लेते हैं, मात्र सात से आठ मिनट में हम आप लोग को साइंस का प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं, जो कि दोस्तों तीस प्रश्न का होता है, ठीक है। अगर आप खुद से ही पढ़ेंगे तो एक प्रश्न में आपको कम से कम आधा मिनट तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है। लेकिन हम उससे भी कम समय में आप लोग को हम दे रहे हैं प्रैक्टिस सेट, ठीक है। तो आप लोग जरूर लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और पहली बार आए होंगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।